Hello friends, welcome to CKY EDUCATION. दोस्तों आप सभी का स्वागत है CKY EDUCATION में। चलिए दोस्तों, आज हम electrician सेमेस्टर थ्री के जो एग्ज़ाम हो रहा है आजकल, ठीक है, और सीबीटी, तो उसका हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। तो आप मेरे साथ लास्ट तक बने रहिए और वीडियो को वॉच कीजिए, और इसी पीडीएफ से यानी इसी वीडियो से ही क्वेश्चन आ रहे हैं, हर शिफ्ट में क्वेश्चन रिवाइज हो रहा है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। डीसी जनरेटर में एक्स फॉर्म के रूप में चिन्हित भाग का नाम क्या है? डीसी जनरेटर में ये जो एक्स भाग है आपका, ठीक है, इसका नाम क्या है? तो इसका नाम है कंप्यू-, कम-, कम्यूटेटर रेजर, ठीक है। आगे देखिए दूसरा है, इसको थोड़ा जूम कर दे रहे हैं। जनरेटर का नाम क्या है? ये डीसी जो जनरेटर है इसका नाम क्या है? तो इसका नाम है आपका differential, differential long shunt compound है, ठीक है। आगे देखिए, डीसी जनरेटर में प्रेरित आईएमएफ की दिशा ज्ञात करने के लिए किस नियम का उपयोग किया जाता है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी है, फ्लेमिंग के दाएँ हाथ का नियम। क्या? दाएँ हाथ का नियम, ठीक है, बाएँ हाथ का नियम नहीं, दाएँ हाथ का नियम, ठीक है। यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है, ठीक है, डी। अगला क्वेश्चन है, डीसी जनरेटर में उत्पन्न आईएमएफ की गणना करने के लिए किस सूत्र का उपयोग करते हैं? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, उत्पन्न IMF generated IMF ZN by, क्या लिखा गया है यहाँ पर समझ नहीं आ रहा है, ठीक है। ये आपका पी बटा ए याद कर लीजिएगा, यही आपका आंसर होता है, ठीक है, पी बटा ए वोल्ट। नेक्स्ट है, आईएमएफ की गणना करने का सूत्र क्या है? तो आईएमएफ के गणना करने का सूत्र है, जब एक डीसी मोटर होता है तो इसका आंसर होता है E B equal to V minus I A R A volts, ठीक है। अगला देखिए, डीसी जनरेटर में एक्स के रूप में चिन्हित भाग का नाम क्या है? डीसी जनरेटर में एक्स के रूप में चिन्हित भाग का नाम क्या है? तो इस भाग का नाम है आपका, इस भाग का नाम है, इस भाग का नाम है पोल शू। क्या? पोल शू, ठीक है। आगे देखिए, जनरेटर का नाम क्या है आपका? यहाँ पर जो डीसी जनरेटर दिया गया है यहाँ पर ये बोल रहा है इसका नाम क्या है? तो इसका नाम है सेपरेटली एग्जिटेड जनरेटर, अलग से उत्तेजित जनरेटर, ठीक है। अगला है, जनरेटर द्वारा किस ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है?
जनरेटर द्वारा किस ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है? तो यांत्रिक ऊर्जा को, ठीक है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे मुझे बार बार करने की जरूरत नहीं है, ये बहुत ही बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि इसी से क्वेश्चन रिविज मतलब रिपीट हो रहा है, ठीक है। इसलिए आप इस क्वेश्चन को, इसमें टोटल चार सौ लगभग क्वेश्चन है और मैं इसको पचास साठ क्वेश्चन करके वीडियो चार पाँच वीडियो बना दे रहा हूँ, ठीक है। आप इसे कर लीजिए और एग्जाम में जाइए, आप एग्जाम क्लियर करके आएंगे, ठीक है। जनरेटर फील्ड का नाम क्या है? तो जनरेटर फील्ड का नाम है आपका, इस जनरेटर फील्ड का नाम क्या है? तो इसका लगा सकते हैं आप संचयी यौगिक जनरेटर, ऐसे मुझे को ये पता नहीं है, ठीक है। तो चलिए अगला देखिए, जनरेटर का सिद्धांत क्या है? जनरेटर का सिद्धांत क्या होता है? तो जनरेटर का सिद्धांत होता है फैराडे के, फैराडे का विद्युत चुंबकीय प्रेरण के नियम होता है, ठीक है। Faraday law of electromagnetic induction, ठीक है। गतिशील रूप से प्रेरित आईएमएफ के लिए सूत्र क्या है? गतिशील रूप से प्रेरित आईएमएफ के लिए सूत्र क्या है? तो V L V, B L V sine theta volts, ठीक है। चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ज्ञात करने के लिए किस नियम का उपयोग किया जाता है? चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ज्ञात करने के लिए किस नियम का उपयोग किया जाता है? तो इसका आंसर होगा फ्लेमिंग के दाहिने हाथ का नियम, फ्लेमिंग का दाहिने हाथ का नियम। डीसी जनरेटर का भाग का नाम क्या है? ये जो फिगर दिया गया है इसमें डीसी जनरेटर के भाग का नाम क्या है बताइए, इसका नाम क्या है? तो इसका नाम है ऑप्शन नंबर डी, योक या फ्रेम, ठीक है। अगला है, जनरेटर के डुप्लेक्स लैप वाइंडिंग में कितने समानांतर रास्ते होते हैं? जनरेटर के डुप्लेक्स लैप वाइंडिंग में कितने समानांतर रास्ते होते हैं? तो इसका आंसर होगा आठ, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। आगे देखिए, डीसी जनरेटर के भाग का नाम क्या है? डीसी जनरेटर का भाग का नाम क्या है? इसका नाम है आर्मेचर कोर लेमिनेशन, ठीक है, आर्मेचर कोर लेमिनेशन। आगे देखिए, डीसी जनरेटर में इंटरपोल कैसे जुड़े होते हैं? डीसी जनरेटर में इंटरपोल कैसे जुड़े होते हैं? इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, आर्मेचर के साथ श्रृंखला में, आर्मेचर के साथ श्रृंखला में, ठीक है।
आगे देखिए, एक स्वयं उत्तेजित डीसी जनरेटर में अवशिष्ट चुंबकत्व की आवश्यकता क्या है? ठीक है, तो इसका आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए, वोल्टेज का निर्माण करना, वोल्टेज का निर्माण करना। आगे देखिए, निमी का क्वेश्चन बैंक है ये दोस्तों, जो कि निमी एप्लीकेशन है वो मतलब एनसीवीटी का ही है। हम लोग का एडमिट कार्ड भी निमी ही एप्लीकेशन से और डाउनलोड होता है, वेबसाइट है और एप्लीकेशन दोनों है। नेक्स्ट है, आ, मशीनों में कौन से दो बिंदु जो ब्रश संपर्क प्रतिरोध को मापते हैं? ठीक है, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, ब्रश और कम्यूटेटर के बीच प्रतिरोध। ब्रश। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन है कि किस वोल्टेज ड्रॉप को एक्स के रूप में चिन्हित किया गया है? जो एक्स है यहाँ पर एक किस वोल्टेज ड्रॉप के रूप में इसे यहाँ पर चिन्हित किया गया है? तो इसका आंसर होगा आपका सी, ठीक है, आर्मेचर रिएक्शन ड्रॉप। नेक्स्ट है, कंपाउंड जनरेटर का नाम क्या है? कंपाउंड जनरेटर का नाम क्या है? यदि शंट फील्ड आर्मेचर के साथ समानांतर में जुड़ा हुआ है तो इसका नाम क्या है? तो इसका नाम है शॉर्ट शंट कंपाउंड, लघु शंट यौगिक, ठीक है। आगे देखिए, आगे है क्यों एक डीसी जनरेटर के आर्मेचर कोर पटलित हो पटलित है? क्यों एक डीसी जनरेटर के आर्मेचर कोर पटलित है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, भंवर धारा हानि को कम करे, ठीक है। अगला है, डीसी जनरेटर का आर्मेचर प्रतिरोध बहुत कम क्यों है? डीसी जनरेटर का आर्मेचर प्रतिरोध बहुत कम क्यों है? तो इसका आंसर है बी, आर्मेचर वोल्टेज ड्रॉप को कम करें, आर्मेचर वोल्टेज ड्रॉप को कम करें, ठीक है। आगे देखिए, डीसी जनरेटर को घड़ी की दिशा में ही क्यों चलाना चाहिए? डीसी जनरेटर को घड़ी की दिशा में ही क्यों चलाना चाहिए? बताइए इसका आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, अवशिष्ट चुंबकत्व की रक्षा करे, ठीक है। बड़े डीसी जनरेटर में घुमावदार क्षतिपूर्ति क्यों प्रदान की जाती है? इसका आंसर होगा आपका आर्मेचर प्रतिक्रिया प्रभाव को बेअसर करे, ठीक है। नेक्स्ट है, डीसी जनरेटर के वोल्टेज का निर्माण करने में विफल होने का कारण क्या है? डीसी जनरेटर के वोल्टेज का निर्माण करने में विफल होने का क्या कारण है? तो इसका आंसर होगा आपका फील्ड प्रतिरोध क्रांतिक प्रतिरोध से ऊपर है। नेक्स्ट है, जनरेटर का नाम क्या है यदि इसका क्षेत्र आर्मेचर के समानांतर जुड़ा हुआ है? जनरेटर का नाम क्या है यदि इसका क्षेत्र आर्मेचर से के समानांतर जुड़ा हुआ है? इसका आंसर होगा शंट जनरेटर, ठीक है। डीसी जनरेटर में पोल शू का उद्देश्य क्या है? डीसी जनरेटर में जनरेटर में पोल शू का उद्देश्य क्या है? इसका आंसर होगा एयर गैप में समान रूप से फ्लक्स को फैलाएं। डीसी जनरेटर में स्प्लिट, स्प्लिट रिंग का क्या कार्य है? इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यहाँ पर है बी आपका, ठीक है, धारा को एक दिशा में एकत्र करता है। नेक्स्ट है, जनरेटर में ब्रश बनाने के लिए किस सामग्री का उपयोग किया जाता है? जनरेटर में ब्रश बनाने के लिए किस सामग्री का उपयोग किया जाता है? तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी, कार्बन और ग्रेफाइट। कार्बन और ग्रेफाइट, ग्रेफाइट किसका? तो कार्बन और ग्रेफाइट। क्यों डीसी जनरेटर अपने अवशिष्ट चुंबकत्व खो देते हैं? क्यों डीसी जनरेटर अपने अवशिष्ट चुंबकत्व खो देते हैं? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, रोटेशन की दिशा अक्सर बदलती रहती है, ठीक है। अगला है, जनरेटर में योक और ध्रुव के माध्यम से चुंबकीय सर्किट कैसे पूरा होता है? तो इसका आंसर होगा आपका आर्मेचर कोर से, ठीक है। नेक्स्ट है, DC generator sorry DC shunt generator, ठीक है, ऊपर क्वेश्चन है, में लोड बढ़ाने पर टर्मिनल वोल्टेज कम क्यों हो जाता है?
डीसी जनरेटर में लोड बढ़ाने पर टर्मिनल वोल्टेज कम क्यों हो जाता है? ठीक है, तो इसका आंसर है आर्मेचर प्रतिक्रिया प्रभाव के कारण। नेक्स्ट है, लंबी दूरी की वितरण लाइनों के लिए किस प्रकार के डीसी जनरेटर का उपयोग किया जाता है? लंबी दूरी की वितरण लाइनों के लिए किस प्रकार के डीसी जनरेटर का उपयोग किया जाता है? तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी, संचयी यौगिक जनरेटर, संचयी यौगिक जनरेटर। ठीक है, अगला है आपका जनरेटर में इंसुलेशन प्रतिरोध के बेहतर बनाने के लिए, जनरेटर में इंसुलेशन प्रतिरोध को बेहतर बनाने के लिए किस विधि का उपयोग किया जाता है? रख रखाव के दौरान मशीनों में गर्म हवा देना। ठीक है, नेक्स्ट है, अवशिष्ट चुंबकत्व के अभाव में किस प्रकार का डीसी जनरेटर काम करता है? अलग से उत्तेजित जनरेटर। ठीक है, नेक्स्ट है, आर्क वेल्डिंग के लिए किस प्रकार के डीसी जनरेटर का उपयोग किया जाता है? तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी, विभेदक यौगिक जनरेटर। ठीक है, नेक्स्ट है, डीसी जनरेटर में तरंग वाइंडिंग की विशेषता क्या है? डीसी जनरेटर में, डीसी जनरेटर में, डीसी जनरेटर में तार वाइंडिंग की विशेषता क्या है? इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी, कम धारा उच्च वोल्टेज। ठीक है, कम धारा उच्च वोल्टेज। नेक्स्ट है, जनरे डीसी जनरेटर में कम्यूटेटर संयोजन में प्रयुक्त, डीसी जनरेटर में कम्यूटेटर संयोजन में प्रयुक्त प्रतिरोध तार का क्या उद्देश्य है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, दिशा को आसानी से पलटना। अगला क्वेश्चन है, डीसी जनरेटर में ठोस पोल शू का उपयोग क्यों किया जाता है? डीसी जनरेटर में ठोस पोल पोल शू का उपयोग क्यों किया जाता है? तो थर्टी नाइन का आंसर है आपका ऑप्शन नंबर डी, चुंबकीय पथ के रील, रील रिलक्टेंस को कम करने के लिए। अगला है, बड़ी क्षमता के डीसी जनरेटर योक बनाने के लिए किस धातु का उपयोग किया जाता है? तो इसका आंसर है option number D, rolled steel. Next है, डीसी जनरेटर में स्प्लिट रिंग्स का क्या कार्य है? डीसी जनरेटर में स्प्लिट रिंग्स का क्या कार्य है? एक दिशा में आउटपुट बनाता है। डीसी जनरेटर में किस प्रकार का वोल्टेज गतिशील रूप से प्रेरित होता है? डीसी जनरेटर में किस प्रकार का वोल्टेज गतिशील रूप से प्रेरित होता है? तो इसका आंसर है प्रत्यावर्ती वोल्टेज। एक्स के रूप में चिन्हित स्लॉट का उद्देश्य क्या है? चलिए बताइए कि ये जो है आपका, ये है, इसका नाम क्या है, मतलब इसका उद्देश्य क्या है? कुंजी तरीका ठीक करने के लिए, कुंजी तरीका ठीक करने के लिए, ठीक है, चाबी बनता है ना उसके लिए। अगला है आपका डीसी जनरेटर में फील्ड कॉइल का उद्देश्य क्या है? डीसी जनरेटर में फील्ड कॉइल का उद्देश्य क्या है? कुंडली फ्लक्स का निर्माण करने के लिए ध्रुवों का चुंबकित करना, ठीक है। आगे देखिए, बड़े डीसी जनरेटर मशीनों के पोल कोर बनाने के लिए किस धातु का उपयोग किया जाता है? बड़े डीसी जनरेटर मशीनों को पोल कोर बनाने के लिए किस धातु का उपयोग किया जाता है? तो 45 का आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, ढालवा इस्पात।